तो गाई जबी हम हैं फोन पे के अंदर और यहां पे मैं एक रिचार्ज करने की कोशिश कर रहा हूँ अगर आप ध्यान से देखे तो हम फोन पे के अंदर यहां पे 239 रुपीज का रिचार्ज कर रहे हैं जिसमें यहां पे हमें 2 रूपए platform fee के उपर देना पड़ रहा है य ऐसे में आज के इस वीडियो में मैं आपको एक कमाल की अप्लिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, जिस अप्लिकेशन के थुरू आप हर रिचार्ज पे अप्टू 5% का कमिशन अर्न कर सकते हो, यह बिल्कुल जैनमीन है, यह सुनने में यहाँ पे इंपॉसिबल लग रह और यहाँ पे एक ट्रॉस्टर प्लेटफॉर्म आपको अप्टू 5% कैश्बैक रिचार्ज पे यहाँ पे दे रही है, अब देखो अगर हम बात करें इस अप्लिकेशन की, तो यह अप्लिकेशन है मैक्स पे, और आज के टाइम में इस अप्लिकेशन के थुरू आप रिच मैक्स पे पे आप कैसे अकाउंट बनाओगे, कैसे रिचार्ज करोगे और यहाँ पे कैसे आपको cashback मिलेगा, इवेन आप इसको रेफर करके पैसे कैसे कमा सकते हो, मिन्स यहाँ पे इस अप्लिकेशन के बारे में मैं आपको complete information देने वाला हूँ, तो दोस्तों अगर अभी मैक्स पे अप्लिकेशन के बारे में बात करें, तो बिल्कुल genuine application है, और आज के टाइम में 4,000,000,000 प्लस retailer इस application को यूज कर रहे हैं, और यहाँ पे daily commission है वो यहाँ से generate कर रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे मैक्स पे आपको account कैसे बनाना है, कैसे recharge करना है, इवेन यहाँ प description में आपको max पे application का link मिलेगा, आप link पे click कर लेना, और सबसे पहले इस application को अपने phone के अंदर install कर लेना, देख सकते हैं application यहाँ पे install हो रहा है, जैसे ही application install हो जाता है, मैं आपको आगे का process बता देता हूँ, तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो application हमारे phone के अंदर successfully install ह हो चुका है, simply आप इसे open करेंगे, open करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा, अब देखो यहाँ पे आपको mobile number और password दो option आते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे आप Max Pay के अंदर पहली बार अपना account create कर रहे हो, जिसके लिए आपको नीचे sign up का option है, आप sign up पे click कर लेना, अब यहाँ पे आपको फटापट से अपना कुछ information फिल करना है, जैसे कि दोस्तों आपका full name, आपका mobile number, आपका email ID, आपका password और उसके बार directly आपको यहाँ पे register वाले button पे click कर देना है, सारे information को फिल करके जैसे ही आप continue पे click करते हैं, आपके mobile number पे Max पे OTP भेजती है, अप आप नीचे verify OTP वाले button पे click कर देना, अब जैसे ही आप अपनी mobile number को OTP के साथ verify कर लेते हो, आपके सामने कुछ ऐसा dashboard आएगा, यहाँ पे आपको pin बनाना होगा, ताकि आप अपने pin के मादियम से transactions कर सको, तो यहाँ पे आपको 48 का M pin बनाना है, आप अपने हिसाब से कोई बना सकते हो, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको confirm कर देना है, अब देख सकते हो कुछ ऐसा interface आपके screen पे आजाएगा, जहाँ पे आपको add money, wallet history और यहाँ पे recharge history, तीन option आपके screen पे दिखाएंगे, सबसे उपर है आपको add balance करने का, तो यहाँ पे सबसे पहले आपक इस प्रकार से add करेंगे, सबसे पहले मैं आपको वो बता देता हूँ, आप add balance वाले button पे click करेंगे, जैसे ही आप click करेंगे, आपके सामने इतना interface आयाता है, यहाँ पे आप online deposit कर सकते हो, तो यहाँ पे आपको 0% charge के उपर, आप UPI से यहाँ पे पैसे add कर सकते हो, एक्जाम यहाँ apps होते हैं, उसमें आपको दिखाएगा, यहाँ पे मैं phone pay को select करता हूँ, और यहाँ पे मैं 2500 रुपए का payment है, वो इस application के अंदर जमा कर रहा हूँ, और यहाँ पे मैं आपको live recharge करके दिखाने वाला हूँ, तो जैसा कि आप देख सकते हो, कि यहाँ पे transaction successful हो चुका ह है, और यहाँ पे हमारे max pay account में 2500 रुपए add कर दिया गया है, आप देख सकते हो, transaction success हो चुका है, simply हम done वाले बटन पे click करेंगे, अगर आप ऊपर देखो, तो 2500 रुपए आपके screen पे show हो जाएंगे, अब देखो यहाँ पे आप जो भी करना चाहते हो, कर सकते हो, recharge, bill payment, हम यहाँ पे mobile recharge करना है, हम simply prepared वाले बटन पे click करेंगे, यहाँ पे आप mobile recharge किस प्रकार से करोगे, तो सबसे पहले अपना mobile number, कौन सी company का SIM है, कहां का SIM है, और कितना amount आपको करना है, वो भी आप यहाँ पे enter करोगे, अगर आपको specific company का plan देखना है, तो आप view plan पे click करके, क्य plan आपके number पे चल रहा है, वो भी आप देख सकते हो, और उसके बाद आपको final में, और सारी information को fill करने के बाद, आपको नीचे submit वाले बटन पे click कर देना है, तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो, कि मैंने 239 रुपीज का recharge कर रहा हूं, जिसमें हम simply submit पे click करेंगे, आप के सामने कुछ ऐसा interface आएगा, और यहाँ पे आपने जो अपना MPN बनाया था, वो MPN आप fill करेंगे, और अपने confirm करेंगे, तो यहाँ पे आपका recharge successful हो जाएगा, तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, request accepted आ रहा है, मतलब यहाँ पे हमारा जो recharge है, वो successfully यहाँ पे हो ज कटा है, और यहाँ पे करीब 4 रुपए इस recharge के ऊपर हमें commission मिल चुका है, तो यहाँ पे आप live देख सकते हो, कि यहाँ पे हमें 249 रुपए के recharge पे 4 रुपए का commission यहाँ पे दिया गया है, यह amount जितना बढ़ेगा, उतना आपका commission यहाँ पे बढ़ेगा, अब देखो यहा यहाँ पे आपको BSNL के ऊपर आप recharge करोगी, तो उसका अलग मिलेगा, जियो के ऊपर अलग मिलेगा, मतलब maximum यहाँ पे आपको 5% तक का cashback इस application के अंदर देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पे हमने आपको live recharge करके दिखा दिया, और उसके ऊपर भी यहाँ पे आपको commission जो 100 रुपए एड करते हैं, और अपना recharge complete करते हैं, या फिर कोई भी bill payment करते हैं, यहाँ पे बस funding हो जाता है, यहाँ पे max pay के wallet के अंदर 100 रुपए एड कर लेते हैं, तो इसके ऊपर दोस्तों आपको 100 रुपीज का cashback मिलेगा, और यहाँ पे यहाँ पे आपको कोई भी limit नही ही है, आप जितना refer कर सको उतना यहाँ पे आप कर सकते हो, तो अभी तक आप recharge के लिए phone पे, Google पे या फिर Paytm इस्तमाल कर रहे थे, तो आपको यहाँ पे switch होने के लिए best option मिल चुका है, आप यहाँ पे switch कर सकते हैं, क्योंकि recharge के लिए best application यहाँ पे max पे है, और इस application के अं commission देखें, तो इसके उपर आपको क्या-क्या commission मिलेगा, यहाँ पे आपको commission chart भी display हो जाएगा, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, और सारा commission यहाँ पे दिया गया है, और recharge करने की तुरंद बाद ही, आपको यहाँ पे commission मिल रहा है, तो उमीद करते हैं, यह application आपको ख्याल रखिये, take care, have a good day.